हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में और आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं आमला चूर्ण का और आमला के बारे में आपको पूरी इंफोर्मेशन देंगे इसके बहुत सारे हल्थ बेनिफिट्स है उसके बारे में हम आपक तो चलिए दोसतो आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आवला के बारे में जितना कहा जाए कम है इसके बहुत सारे हल्थ बेनिफिट्स है ये 100 रोगों की एक दवा है इसको हम कई तरीके से यूज़ करते हैं जैसे आवले का अचार, आवले का चटनी, आवले का चूरन, आउले का जूस, आउले का मुरब्बा या फिर कच्चा आउला को भी खाया जाये तो ये बेहत लावकारी होता है क्यूंकि इसके अंदर भरपूर मात्रा में वीटामिन C, आयरेन और केलसियम होता है आउला एंटी ओक्सिडेंट से भड़ा होता है जो हमें बीमार आउले का रस हमारे आखो के लिए काफी जादा लावकारी और फाइदे मंद होता है क्यूंकि ये हमारे आखो के रोसनी को बढ़ाने में मददगार साबित है आउला बलड सुगर को भी कंट्रोल करता है ये कंस्टिप्यूशन जैसी समस्याओ से भी राहत दिलाता है यानि की कवजियत की सिकायत हो आपको तो आगर इसका चूरन यूज़ करते हो तो आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिलता है ये हमारे भोजन को भी पाचन करने में काफी जाधा मददगार साबित है आउला हडियों में कलसियम की कमी को भी दूर करता है और हडियों को मझबूत और श्ट्रोंग बनाती है, आउला हमारे बोडी में कई सारे इंफेक्शन को होने से रोकता है, ये पंगल इंफेक्शन जैसी समस्याओं को भी होने से रोकता है, आवला महिलाओं की समस्याओं के लिए भी काफी ज़्यादा लावकारी माना जाता है आवले का रस बाबसीर के पेशेंट के लिए बहुत ही लावकारी माना जाता है और ये मोसन चेंज होने के बज़े से जो viral infections हो जाते हैं उससे भी हमें बचाता है आवले का जूस वजन कम करने में भी सहायता करता है अगर आपका वजन वेट बहुत ही ज़दा हो गया हो तो ये वेट लोस करने में काफी हद तक हमारी मदद करता है अगर आपका बाल गरोथ नहीं करपा रहा हो और बाल जहर रहे हो तो आप इसका जो पाउडर आता है आप यूज कर सकते हो इसको नाडियल पेल के साथ मिक्स करके अपने बालों के जर पे मालिस करें आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा आवले का पाउडर आपको 100 ग्राम के पैकिंग में मार्केट में एवलेबल मिल जाएगी और इसकी जो प्राइस है वो 60 रूपीज है और आपको ये पतांजली कंपनी की मिल जाएगी और इसका जूस भी आपको मार्केट में मिल जाएगी एवलेबल जो बहुत ही फायदे दोस्तो अब हम आपको बता देते हैं आवले के side effect के बारे में तो normally इसके कोई भी side effect नहीं है और अगर हम इसके बाद करें overdose अगर हम इसका लेते हैं तो हमें hyper acidity और हमारी virgin जो है कम हो सकती है अगर आप इसे continue supplement की तरह use करना चाते हो तो आप एक बाद डॉक्टर की सला जरूर लिजेगा फ्रेंड्स यह छोटा सा information अगर आपको helpful लगा हो तो वीडियो को एक like कर दिजेगा और आप अपने दोस्तों के साथ share भी कर सकते हैं आप हमें instagram और facebook पे भी message कर सकते हो वहाँ पे मैं ज्यादा active रहता हूँ तो जल्दी आपको reply कर दूँगा तो फ्रेंड्स मिलते हैं आप सबसे next वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत